C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का बीसवां पाठ, boond boond से। माधो राजस्थान के बज्जू गाँव में रहता है। गाँव में देखो तो चारों ओर रेत ही रेत दिखाई देती है। जब कभी रेत नहीं उड़ती, तब कुछ घर दिख जाते हैं। माधो के घर में सब परेशान हैं। वैसे ही हर साल गर्मियों में पानी की बहुत कमी होती है। इस साल तो बिल्कुल ही बारिश नहीं हुई। अब उसकी माँ और बहन को और भी दूर जाना पड़ता है पानी लाने के लिए। पास वाली बावड़ी सूख जो गई हैं। हर रोज़ चार घड़े पानी जुटाने में ही कई घंटे निकल जाते हैं। गर्म रेत में चल चलकर उनके पैर तो जलते ही हैं, छाले भी पड़ जाते हैं। गाँव में खुशी की लहर तब उठती है जब कभी रेल से पानी आता है। माधो के पिताजी oont गाड़ी में पानी लाने जाते हैं, पर ऐसा मौका अक्सर नहीं आता। लोग पानी का इंतज़ार करते ही रह जाते हैं। कुछ लोग बारिश का पानी इकट्ठा करते हैं। यह ख़ास तरह से किया जाता है, टाँका बनाकर। क्या तुम जानते हो टाँका क्या होता है और इसे कैसे बनाते हैं? आँगन में गड्ढा बनाकर उसे पक्का करके टाँका बनाते हैं। टाँके को ढक्कन से बंद रखते हैं। टाँके के लिए घर की छत को कुछ ढलवां बना देते हैं, जिससे छत पर गिरा बारिश का पानी नाली के द्वारा नीचे टाँके में इकट्ठा हो सके। छत की नाली पर जाली लगा देते हैं, जिससे कूड़ा कचरा टाँके में ना जा सके। यह पानी साफ करके पीने के काम में लाया जाता है। कभी-कभी गाँव के एक टाँके से माधो को भी पानी लेने देते हैं। सोचो, पानी की कमी से लोगों को क्या-क्या परेशानियाँ होती होंगी। माधो के गाँव के लोग पीने का पानी कहाँ से लाते हैं? माधो के घर में पानी भरकर कौन लाता है? टाँके का पानी ज़्यादातर पीने के काम में ही आता है, क्यों? अब तुम बताओ, क्या तुम्हारे घर में भी बारिश का पानी इकट्ठा किया जाता है? यदि हाँ, तो कैसे? क्या पानी को इकट्ठा करने का कोई और तरीका भी हो सकता है?
माधो की तरह सोनल के घर में भी पानी की किल्लत रहती है। सोनल भावनगर शहर में रहती है। नल में रोज़ केवल आधे घंटे का पानी आता है। मोहल्ले भर के लोग एक ही नल पर। सोचो कितना बुरा हाल होता होगा। सोनल पानी भरने के लिए डटी रहती है। जब मौका मिलता है boond boond करके भी बाल्टी भर लेती है। आओ पता लगाएँ कि कितनी बूंदों से भरती है कटोरी या फिर बाल्टी। पता लगाओ और लिखो। पहले पता लगाओ, एक चम्मच कितनी बूंदों से भरता है। एक चम्मच में कितनी बूंदें। फिर एक कटोरी को चम्मच से भरो। अब बताओ, एक कटोरी में कितने चम्मच? अब एक मग को कटोरी के पानी से भरो और बताओ एक मग में कितनी कटोरी? अब एक बाल्टी को मग से भरो और बताओ एक बाल्टी में कितने मग? देखा, boond boond से मिला कितना पानी। अगर नल से boond boond पानी टपकता रहेगा तो कितना पानी बर्बाद होगा? यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें दिखाया है कि एक बच्चा दांत साफ कर रहा है, लेकिन नल खुला हुआ है और नल से इतना सारा पानी बर्बाद हो रहा है। पानी की बचत के लिए तुम क्या कुछ सोच सकते हो? अपना सुझाव लिखो। क्या तुमने घर में, स्कूल में या रास्ते में पानी को बेकार बहते देखा है? बताओ कहाँ? क्या एक बार पानी से काम करने के बाद उसी पानी से कुछ और काम कर सकते हैं? यहाँ कुछ काम दिए गए हैं। आप बताओ कि एक काम करने के बाद कौन सा काम दूसरा करें जिससे पानी का बार बार इस्तेमाल हो सके। जैसे हाथ मुंह धोना, कपड़े धोना, फल सब्जी धोना, पोछा लगाना, पौधों में पानी डालना, शौचालय में डालना। जैसे आप बता सकते हो कि फल सब्जी धोने के बाद उसी पानी को हम पौधों में डाल सकते हैं। तुमने पानी के बार बार इस्तेमाल के कुछ तरीके सुझाए। ये तरीके लोग ज़्यादातर मजबूरी में ही अपनाते हैं, जहाँ पानी की बहुत कमी होती है। जानते हो, पानी की कमी इसलिए भी होती है क्योंकि कुछ लोग पानी बेकार करते हैं। सोचो कितना अच्छा हो अगर सभी को पानी मिले। boond boond से। अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक का ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.